Welcome friends, Amsingh Fondness YouTube channel पे आप लोग का स्वागत है। आज का ये वीडियो बिल्कुल बीएसएससी के जितने भी कैंडिडेट हैं उनके लिए डेडिकेटेड है, फुली डेडिकेटेड है। और किस चीज़ पे, तो देखिए हम लोग अक्सर ये पूछते हैं सवाल, आप भी कमेंट बॉक्स में पूछते हैं कि सर बताइए कि कट ऑफ कितना रहेगा, कट ऑफ कितना रहेगा। और कट ऑफ को कंपेरिजन हम लोग हमेशा पिछले साल के कट ऑफ से करते हैं, लेकिन होता क्या है ना कि कट ऑफ हमेशा डिसाइड होता है कि आपका क्वेश्चन का क्या लेवल है। आपको साल आगे जाता है वहाँ पर कंपटीशन टफ होते जा रहा है, तो कट ऑफ हमेशा आगे बढ़ता है। फिलहाल इस चीज़ को हम लोग जानेंगे। आज जितने भी बीएसएससी के कैंडिडेट हैं वो लोग एकदम देख लें, अच्छे से देख लें, पूरे वीडियो को देख लें और उनको हर एक चीज़ पता चल जाएगा कि वर्तमान में कट ऑफ जो है उसका रुझान क्या है। क्योंकि यहाँ पे देखिए एक टैगलाइन मैंने दिया है कि अंठानवे से एक सौ प्रश्न तो हर कोई सही कह रहा है, ठीक है ना। अब हर कोई सही कह रहा है अंठानवे से एक सौ प्रश्न, तो ये तो सेट वाइज आपको डिफर भी कर जाएगा, ठीक है। लेकिन जिस सेट की मैं बात कर रहा हूँ उस सेट को जरा हम लोग देखते हैं, उसके एनालिसिस को देखते हैं, उस सेट का क्वेश्चन आपको मिल जाएगा हमें। लेकिन सबसे पहले आप एनालिसिस को पूरा जान लीजिएगा, ठीक है ना। और इसका जो मतलब कि मैक्सिमम स्कोर गया था वो एटी सेवन परसेंट गया था, ठीक है ना। तो मैंने जब एक सौ दस या एक सौ पाँच प्लस की भी बात करूँ तो बहुत सारे स्टूडेंट ये कमेंट करते थे कि आप उतना स्कोर कौन लाएगा। और यहाँ पर आप देखिएगा, आपको जब क्वेश्चन भी देखने को मिल जाएगा और जो है एनालिसिस भी देखने को मिल जाएगा, तो आपको पता चलेगा कि जितना भी एवरेज स्कोर होता है ना, ये 97 या 98 या 100, इसमें तो बहुत आसानी से लोग कर लेते हैं। और आपको मेरिट में आने के लिए हर हाल में आगे जाना होगा। तो चलिए बिना वक्त को है पहले उस पूरे एनालिसिस को देखते हैं, फिर आपके लिए क्वेश्चन भी अवेलेबल होगा। वो इस टेस्ट से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट्स को हम लोग जरा जान लेते हैं। सबसे पहले इस टेस्ट में कुल एक सौ सत्तावन लोगों ने पार्टिसिपेट किया था, इतने स्टूडेंट ने इसमें पार्टिसिपेट किया था। ये जो Bihar SSC inter level mains first inter level mains की जो टेस्ट था, और कुल डेढ़ सौ क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए स्टूडेंट ने उनको जो दो घंटा दिया गया था उसमें से उन्होंने एवरेज स्टूडेंट ने एक घंटा अड़तीस मिनट, यानी कि प्रत्येक जो है क्वेश्चंस को सॉल्व करते हुए, डेढ़ सौ क्वेश्चन को सॉल्व करते हुए उन्होंने एक घंटा अड़तीस मिनट का ही समय लिया यहाँ पे। और एवरेज स्कोर देख लीजिए तो 65 परसेंट लिए, मतलब कि आपने 65 परसेंट एवरेज स्कोर गेन किया है। इसका मतलब है कि 97 पॉइंट समथिंग, यानी कि अंठानवे क्वेश्चन से 100 क्वेश्चन के बीच में अधिकांश लोगों ने इसको सॉल्व किया है। इसलिए मैंने कहा है कि अंठानवे से 100 क्वेश्चंस हर एक लोग जो है ला रहे हैं, हर एक स्टूडेंट ला रहे हैं। तो ऑब्वियसली आप मेरिट में आना है, मेंस के मेरिट में आना है, तो इसलिए आपको एवरेज स्कोर से हमेशा पाँच से सात क्वेश्चंस तो मिनिमम आपको ज़्यादा सॉल्व करने ही होते हैं। मैक्सिमम कितना सॉल्व करें ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपके काबिलियत के ऊपर डिपेंड करता है। देखते हैं जरा अब हम लोग कि पैंसठ से ऊपर कितने स्टूडेंटों ने स्कोर किया। यहाँ देखिए सबसे पहले पैंसठ, यहाँ पे आपको पैंसठ स्कोर है, ठीक है ना। और पैंसठ पे यहाँ पे कितने स्टूडेंट हैं तो देख लीजिए one two three four five six, six student ने पैंसठ परसेंट का स्कोर किया। अब इसके ऊपर देखिए तो आपके लिए बहुत ही जो है सरप्राइजिंग डेटा होंगे। मैक्सिमम स्टूडेंट ने पैंसठ के ऊपर का स्कोर किया। जरा उसको हम लोग काउंट वाइज करके देख लेते हैं। यहाँ पे आप लोग देखिए पैंसठ के ऊपर कितने स्टूडेंट हैं, यहाँ पे देख लीजिए, देख सकते हैं कि यहाँ पे पाँच तो यहीं पे था, उसके बाद इतने देख लीजिए सड़सठ है, फिर अड़सठ पर आपको चार चार स्टूडेंट हैं, सिक्सटी नाइन पे आपको करीब करीब आठ स्टूडेंट हैं, उसके बाद सेवेंटी पे आपको दो स्टूडेंट हैं, सेवेंटी वन पे आपको पाँच स्टूडेंट हैं, सेवेंटी टू पे भी आपको चार स्टूडेंट हैं, सेवेंटी थ्री के स्कोर्स जो हैं आपको जो है लगभग one two three four five six seven seven है सेवेंटी थ्री पे, और उसके बाद सेवेंटी फोर पे देखिए one two three four five six seven seven भी आपको सेवेंटी फोर स्कोर किए हैं, सेवेंटी फोर परसेंट क्वेश्चन जो है आपको सही किए हैं, उसको आप क्वेश्चन में कन्वर्ट कर लीजिएगा। ये तो स्कोर है सेवेंटी फोर स्कोर, उसको क्वेश्चन में कन्वर्ट कर लीजिएगा आप लोग, क्योंकि क्वेश्चन से कितना क्वेश्चन सही करते हैं ये हम लोग नॉर्मली बोलते हैं और उसी को ज़्यादा हम लोग कंसेप्ट में क्लियर करते हैं। अब देखिए सेवेंटी फाइव कितना है, तो one two three four five six seven eight, eight person ने 75 का स्कोर किया है। 76 कितना है तो 2 है। 77 कितना है तो one two three four five six seven eight nine, nine जन ने 77 का स्कोर किया है। अब देखते हैं 78 कितना है तो one two three four five six, six जन ने 78 का स्कोर किया है। 79 के बाद आगे चलते हैं, देखिए 79 का one two three four five six ने भी 79 किया है। 80 कितने ने किया है, one two three four five, five ने 80 का स्कोर किया है। और 81 कितना है तो देख लीजिए वन टू थ्री फोर, उसके बाद 83, उसके बाद 85 और 87। मैक्सिमम स्कोर जो है इसका 87 है। तो आपने देखा कि ये जो बिहार एसएससी इंटर मेंस का जो पूरा सेट था इसमें एक सौ सत्तावन जन ने पार्टिसिपेट किया था, उसका मैक्सिमम स्कोर कितना जा रहा है तो 87 जा रहा है। और एवरेज जो है सिक्सटी फाइव, उसके बाद से तो मतलब बाढ़ से आगे होता क्या है ना, एवरेज स्कोर जितना भी होता है वहाँ पर आकर तो मैक्सिमम स्टूडेंट वहाँ पर स्कोर करते हैं, उसके बाद उसके बाद आप जहाँ पर भी आगे बढ़ते हैं ना तो जो टसल है वो बढ़ जाता है। इसलिए आपने देखा कि एक एक पर मतलब जैसे हम 65 से आगे जा रहे हैं तो प्रत्येक 66 पे कितना हो रहा है, मतलब रिसर्च हो रहा है, कितना वहाँ पर आपको मतलब कंट्राडिक्शन है, बहुत सारे स्टूडेंट वहाँ पर आ रहे हैं, सेवेंटी सेवन पे कितना आ रहे हैं, सिक्सटी नाइन पे कितना आ रहे हैं, मतलब एक एक स्कोर पॉइंट पर जो है नंबर ऑफ स्टूडेंट जो गैदरिंग है वो बढ़ जाता है। इसलिए हमेशा ये कहा जाता है कि आप जब भी मेरिट में आना चाहते हो तो जो एवरेज स्कोर होता है उससे आपको हमेशा, यदि आप सेफ रहना चाहते हैं तो एटलीस्ट आपको टेन क्वेश्चंस उसको आप नंबर में कन्वर्ट कर लीजिए, परसेंटेज में कन्वर्ट कर लीजिए, उतना आप लेकर चलिए। आप जितना अपने आप को मजबूत करके यहाँ चलेगा उतना आपको बेहतर रहेगा। और सबसे बड़ी बात यह है ना कि आपको स्कोर कितने आएंगे वो क्वेश्चन के लेवल पर भी आपको डिपेंड करेगा, उसके पैटर्न पर आपको डिपेंड करेगा कि कहाँ से क्या पूछा जाता है। फिर भी अभी की जो वर्तमान स्थिति ये है, अब तो स्थिति ये है ना कि अभी स्टूडेंट आपको फेस्टिवल सीजन में भी इन्वॉल्व है, उसके बाद ये कंट्राडिक्शन हो रहा था एग्जामिनेशन की डेट को लेकर, उस पर भी इन्वॉल्व थे, बावजूद इसके अभी भी आपको 87% स्कोर होना अपने आप में बहुत ये दिखलाता है कि हर एक लोग वो बिहार एसएससी के जितने भी कैंडिडेट जुड़े हुए हैं बिहार एसएससी से उनकी तैयारी कर रहे हैं, कितने एक्टिव हैं, मतलब कितने लेवल पे अभी भी वो अपनी तैयारी को रख रहे हैं, और जब एग्जामिनेशन आते आते तो वो और उसको करेंगे। तो ये घबराने वाली बात नहीं है, बस ये कहना ये है कि आप जहाँ पर भी हो ना उसको बस अपनी तैयारी को जारी रखिए और इसी से आपको एक मोटा मोटी अंदाज़ा आ जाएगा कि स्टूडेंट का लेवल इस वक्त क्या है। ये मायने नहीं रखता है कि पिछले वर्ष के एग्जामिनेशन मेंस एग्जामिनेशन में कितने पे कट ऑफ पे सिलेक्शन हुआ था, बल्कि ये मायने रखता है कि वर्तमान में जितने स्टूडेंट्स में पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनका प्रिपेयर्डनेस कितना है, क्वेश्चन का लेवल क्या है, ये सब चीज़ें मायने करती है। तो आपने देखा कि एवरेज स्कोर के बाद तो मतलब लड़कों का एक तरह से धर्रा लग गया स्कोर लाने का, और एक एक स्कोर उसके बाद आपने जितना बढ़ा एक एक स्कोर स्कोर पे कितना पॉइंट पे मतलब कि स्टूडेंट का कोलैप्स था उस पर वहाँ पर उसका जमघट था। तो इस चीज़ से को देखते हुए अपनी तैयारी को जारी रखें, समय बिल्कुल भी ना गंवाएं। एक चीज़ और है यहाँ पे कि मतलब कि पिछले आ, साल के स्कोर से कंपैरिजन की जहाँ तक बात है तो मैं ये तो बीएसएससी की बात है ना, मैं थोड़ा सा एग्जांपल लेता हूँ आपको बिहार एसआई मेंस वाला। बिहार एसआई का जो पीटी हुआ था नवंबर में, अभी जिसके एग्जामिनेशन के डेट को लेकर काफ़ी टकराव हो रहा थे, तो उसका जो कट ऑफ था ना पीटी का, पीटी का कट ऑफ ये था कि जो पिछले वाला था 2017-18 वाला था, उसमें आपको जनरल के लिए कट ऑफ करीब करीब इक्यावन बावन के आसपास गए थे या तिरपन गए थे, और सीधे आपको जो इस साल वाला जो एग्जामिनेशन हुआ था वहाँ पे आपको टेन टू एलेवन क्वेश्चन, मैं क्वेश्चंस की बात है, वहाँ से आपको इतना भाग गया। तो जब पीटी का ये हाल है तो मेंस में तो ऑब्वियसली, हालांकि एक चीज़ इस बार आप लोगों के लिए बहुत ही फायदेमंद है कि नंबर ऑफ सीट्स ज़्यादा है, ठीक है ना। तो पहले तो आप लोग आ जाइएगा, आपका जनरल एक रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा, और वो जब सीट अलॉटमेंट किया जाएगा तो वहाँ पे आपको थोड़े से कट ऑफ जो है मेरिट में जो फाइनल सिलेक्शन होगा उसके लिए आपको नंबर्स ज़्यादा होंगे। बी एस एस सी की मैं बात करूँ, क्योंकि यहाँ पे अरे अलग अलग तरह के सीट्स हैं, उसके कैटेगरी अलग अलग होंगे, तो ऑब्वियसली यहाँ पे थोड़ा सा उलट फेर वहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो कहने का ये मतलब है कि ये पूरा का पूरा सिनेरियो है। आप लोग आज वाले क्वेश्चंस को यदि देखना चाहते हैं कि ये जो क्वेश्चन जिस क्वेश्चन के आधार पे आज का ये पूरा मेरिट लिस्ट है उसको आप यदि देखना चाहते हैं तो वो क्वेश्चन हमारे टेलीग्राम चैनल पर ए Amsingh Fondness पर अवेलेबल है। टेलीग्राम चैनल का नाम Amsingh Fondness है। चैनल का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया जा रहा है। आप चाहते हैं तो जाकर वहाँ से क्वेश्चन को डाउनलोड कर लीजिए और देखिए कि उसमें आपका लेवल कितना जा रहा है, आप कितने स्कोर के आसपास अभी वर्तमान की स्थिति के अनुसार उसको अचीव कर रहे हैं, ठीक है ना। तो उससे एक तरह से वर्तमान में आपकी तैयारी को भी जाँचने का मौका मिल जाएगा और उसमें जो भी सुधार की गुंजाइश है उसको भी और बेहतर ढंग से करने को मौका मिल जाएगा। इससे पहले आप लोग बहुत सारे सेट बनाते होंगे प्लेटफॉर्म का या फिर जो पॉपुलर सेट है, तो ये आपके लिए बिल्कुल नए क्वेश्चंस होंगे यहाँ पे। हालांकि वो जो क्वेश्चंस होगा वो आपको टिक किए हुए हैं, आंसर टिक किए हुए हैं, तो बहुत ज़्यादा आपको समय देखने के लिए उसमें नहीं व्यतीत करना पड़ेगा, आप आराम से उसको कर पाएंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक शेयर करें, साथ साथ चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं किसी और वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Amsingh Fondness को और बेल आइकन को प्रेस करने के बाद नोटिफिकेशन को ऑन कर लें कॉम्पिटिटिव Exam की तैयारी एवं संबंधित सभी जानकारी सबसे पहले पाने के लिए।